जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam insider पर। और आज की जो शिफ्ट है वो है 18 तारीख की 2nd shift है। एमटीएस की जो सीरीज़ है वो कंटिन्यूसली चल रही है, ठीक है। और कंटिन्यूसली तो नहीं कह सकते क्योंकि बीच में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। आ, कारण बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हमारा काम तो आपको कंटिन्यूसली वीडियो देने का था, जो कि हम उस चीज़ को नहीं कर पा रहे, ठीक है। वो हमारा फेलियर है, लेकिन यार आप अपने फेलियर्स को मत करो, ठीक है। यानी आप तो अपने मतलब आपका जो चैनल है ये वाला Exam Insider, तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करो, ठीक है। और अब कोशिश रहेगी कि वीडियो कंटिन्यूसली आपको मिलती रहेगी, ठीक है। तो ये 18 तारीख का 2nd shift थी और एमटीएस का मैथ्स का सॉल्यूशन होने वाला है बहुत बेहतरीन ढंग से। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना प्रीवियस ईयर पेपर के लिए स्पेशली, ठीक है। और देख लेते हैं कि जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, और हाँ यार आज एक और शिफ्ट आएगी शाम को, यानी कि जो 12 तारीख की 2nd shift थी ना, वो भी आज शाम को ही आपको मिल जाएगी, ठीक है, या फिर एक घंटे बाद, इसके एक घंटे बाद ही मिल जाएगी, ठीक है। तो ज़रूर उसको भी देख लेना, और ये तो है ही आपकी, ठीक है। तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। किसी कुर्सी का विक्रय मूल्य, यानी कि जो एसपी है वो उसके क्रय मूल्य से कितना इतना ज़्यादा है, ठीक है, यानी कि सीपी से, यानी कि 33 के बटे में 20 ये ज़्यादा है। अब बोल रहा है कि ये सब जो लेन देन हो रहा है उसके अंदर आपका प्रॉफिट परसेंटेज बताना है क्या हो जाएगा, या प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है। ये सीपी इसके नीचे आ जाएगा, यानी कि एसपी के अपॉन में सीपी आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा दोस्त, यानी कि 33 के बटे में 20। यहाँ से आपको सीधा सीधा दिखाई दे रहा है कि जो सीपी है आपका वो 20 यूनिट है और जो एसपी है वो 33 यूनिट है। यानी कि जो कोई भी चीज़ अगर है तो वो 20 यूनिट में खरीदी जा रही है और 33 यूनिट में बेची जा रही है। यानी कि हर किसी को दिख रहा है यहाँ पे जो इसका प्रॉफिट है वो क्या है, 13 यूनिट है। जब यहाँ पे प्रॉफिट 13 यूनिट है तो कहीं ना कहीं जो आपका आंसर होगा वो कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, 13 का मल्टीपल हो जाएगा और प्रॉफिट वाला, यानी कि आंसर वाले जो, जो माइनस वाले आंसर हैं, हानि वाले यानी कि लॉस वाले जो ऑप्शन है वो कट जाएंगे और आपका आंसर 13 का मल्टीपल है तो ऑप्शन आपका बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपका ये सी ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। और बाकी अगर निकालने की बात आई तो कैसे निकालेंगे, यानी कि सी पी इसके नीचे आ जाएगा और ये अपॉन में 100 हो जाएगा, बीस एकम बीस, बीस पंचे सौ, यानी कि तेरह पंचे कितना हो जाएगा, यानी कि 65% हो जाएगा, ठीक है दोस्त। अगर मैं कहूँ ना कि आपने ये कैलकुलेशन करी है ना, तो ये कैलकुलेशन भी करने में ना आपको यार अगर खूब तेज़ हो ना तो भी यार 2 से 3 सेकंड तो लगेंगे ही ना। जब आपको दिख रहा है कि 13 है ऊपर और नीचे 20 आएगा और 13 का मल्टीपल होगा, तो यार आप चुपचाप से 65 क्यों नहीं लगा देते, ठीक है। तो ये 2-3 सेकंड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर में, ठीक है, तो इसको बचाना है। क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं क्या कह रहा है कि एक नंबर है 8 9 11 15 17 21 और एन, ठीक है। ये क्या है, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में बढ़ते क्रम में है और इन संख्याओं का जो मीन है, ठीक है, इन संख्याओं का जो मीन है और क्या है मीडियन, ये दोनों क्या है इक्वल है, ये दोनों इक्वल है, यानी कि जितना मीन रहेगा उतना ही मीडियन है। और आपको पता है कि ये नंबर 1 2 3 4 5 6 7, यानी कि ये जो आपको बीच वाला नंबर दिखाई दे रहा है यही क्या हो जाएगा, इसका मीडियन हो जाएगा, जो कि कितना है 15, यानी कि इसका जो ये वाला जो मीन हो जाएगा यानी कि माध्य हो जाएगा वो भी कितना हो जाएगा 15 हो जाएगा। अगर मैं इन सबको जोड़ देता हूँ, यानी कि 8 9 और ग्यारह, पंद्रह, ठीक है, सत्रह और इक्कीस और एन, ठीक है, और अपॉन में कितना हो जाएगा, यानी कि अपॉन में हो जाएगा सात, ठीक है, और इनका जो माध्य है वो कितना हो जाएगा पंद्रह, यानी कि ये इधर से इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पंद्रह सत्ते कितना हो जाएगा एक सौ पाँच हो जाएगा, और इन सबको जोड़ दोगे यानी कि ग्यारह नौ कितना हो जाएगा बीस और आठ अट्ठाईस, ठीक है, ये आपका अट्ठाईस हो जाएगा, और सत्रह और पंद्रह कितना हो जाएगा बत्तीस, बत्तीस और इक्कीस कितना हो जाएगा तिरपन, ठीक है, इनको जोड़ दोगे आठ तीन ग्यारह, पाँच दो सात और एक आठ इक्यासी, यानी कि इक्यासी ये माइनस हो जाएगा यहाँ से पाँच में से एक जाएगा चार और दस में से आठ जाएगा दो, यानी कि चौबीस आपका ये जो एन है वो कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा, और एक ही आंसर आपका बने बचेगा, वही आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक चीज़ और देख देख सकते हैं जो कि चीज़ यहाँ पे है नहीं, वो क्या चीज़ है कि आपको पता है कि ये क्या है कंटिन्यूसली असेंडिंग ऑर्डर में, बढ़ते क्रम में, तो ये जो आपका एन होगा वो कहीं ना कहीं इक्कीस से बड़ा होगा। भाई कभी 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 क्या होगा कि बाकी जो ऑप्शन होंगे ना वो इक्कीस से छोटे रहे होंगे, हो सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान दोगे ना तो ही आपको पेपर में दिखेगी, अदरवाइज दिखने वाली आपको नहीं है, आप क्वेश्चन का सॉल्यूशन ही निकालने के लिए लग जाओगे, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है कि किसी कार्य को, ठीक है, किसी कार्य को पूरा करने में जैक, यानी कि तीन भाई साहब हैं यहाँ पे, एक जैक है और एक पीटर है, ठीक है, सभी लिख लेते हैं, और एक जस्टिन है, एक जस्टिन है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, जस्टिन की तुलना जैक को पीटर की तुलना में तीन गुना, ठीक है, जैक को पीटर की तुलना में तीन गुना, यानी कि ये इसको छोड़ देते हैं, और जस्टिन की तुलना में दो गुना समय लगता है जस्टिन, यानी कि अगर मान के चलो कि जस्टिन को अगर दो दो समय लग रहा है तो इसको दो गुना कितना हो जाएगा, यानी कि इसका दो गुना चार हो जाएगा, और ये तो नहीं होगा, इसको तीन मान लो, अगर ये तीन मान रहा है, तीन अगर इसको समय लग रहा है तो इसको कितना लगेगा छः लगेगा, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो इसको कितना लगेगा, यानी कि इसका तीन गुना था तो इसको कितना लगेगा दो यूनिट, यानी कि दो यूनिट इसका टाइम लग रहा है तो इसको कितना लग रहा है छः, और इसका दो गुना और इसका तीन गुना, ये चीज़ यहाँ पे फुलफिल हो गई। अब कह रहा है कि एक साथ कार्य करते हुए कार्य को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं, यानी कि अगर ये तीनों मिलकर काम करेंगे ना तो क्या कर लेंगे, इस काम को पंद्रह दिन में ख़त्म कर देंगे। एक चीज़ ध्यान रखना दोस्त, ये जो है ये टाइम की एफिशिएंसी, ये जो है ये टाइम का रेशियो है। आप जब एफिशिएंसी निकालोगे क्या हो जाएगा, यानी कि ये कितना हो जाएगा, ये दो से छः हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, इस पेन चेंज कर लेते हैं, ठीक है, यानी कि ये ये दो से छः हो जाएगा और ये तीन से दो हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं एफिशिएंसी चेंज करूंगा तो ये छः ये तीन, यानी कि इसको भी क्या कर दूंगा मैं दो से मल्टीप्लाई और इसको भी दो से मल्टीप्लाई, यानी कि मेरे पास जो एफिशिएंसी आएगी निकल के वो क्या आ जाएगी, यानी कि दो और छः और कितना हो जाएगा चार, यानी कि छः चार दस और दो बारह, यानी कि अगर मैं टोटल वर्क निकालूंगा तो कितना हो जाएगा बारह, यानी कि एफिशिएंसी अपॉन में टाइम, सॉरी एफिशिएंसी इंटू में टाइम, यानी कि बारह इंटू में पंद्रह, ये क्या हो जाएगा टोटल वर्क हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है कि अकेले जस्टिन कार्य को पूरा करने का कितना समय लगेगा, यानी कि जस्टिन जस्टिन की अगर आप एफिशिएंसी देखते हो तो वो कितनी है चार, यानी कि इसको क्या कर दोगे आप चार से डिवाइड कर दोगे, चार एकम चार और चार तिया बारह, यानी कि पंद्रह तिया कितना हो जाएगा, यानी कि पैंतालीस हो जाएगा, यानी कि यही पैंतालीस आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। यानी कि अगर जस्टिन अकेला काम करता है तो उस काम को ये फोर्टी फाइव डेज़ में कंप्लीट कर पाएगा, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे जो मेन जो गलती का कारण हो सकता है ना इस क्वेश्चन में, वो ये हो सकता है कि आप लोग ना इसी को एफिशिएंसी मान लोगे, यानी कि छः दो तीन, यानी जो कि टाइम का रेशियो है ना, इसी को आप क्या मान लोगे, इसकी एफिशिएंसी मान लोगे और क्वेश्चन क्या कर दोगे, गलत कर दोगे, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान में रखना है। क्वेश्चन देख लेते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है कि इस तरीके का है और ये क्या है, यानी कि नामांकित उम्मीदवार हैं, यानी कि किसी चीज़ में आ, कोई स्टडी है जो भी कुछ है उसके अंदर, मतलब एक तरह से कह सकते हो कि इतने इनरोल्ड हैं बच्चे, ठीक है, कितने हैं एक लाख अस्सी हज़ार, और ये उस चीज़ से पास हो गए। इस तरीके से समझ सकते हो कि SSC का एग्ज़ाम है और एक लाख अस्सी हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा है और पचहत्तर हज़ार लोगों ने पास कर दिया है। ऐसा कभी होगा नहीं, ठीक है, ऐसा कभी होगा नहीं बिल्कुल भी, इतिहास में क्या कभी भी नहीं होने का ऐसा जो इतनी ज़्यादा संख्या में बच्चे पास कर रहे हों, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या कह रहा है, यानी कि संस्थान बी और ई के लिए उत्तीर्ण उम्मीदवारों की संयुक्त संख्या, यानी कि संस्थान बी, यानी कि बी की बात करेंगे तो कितना है फिफ्टीन परसेंट, और अगर आप ई की बात करते हो तो कितना हो जाएगा, यानी कि बीस तीस पैंतीस, यानी कि पिचहत्तर का आपका क्या निकालना है, यानी कि पिचहत्तर हज़ार का आपको पैंतीस परसेंट निकालना है, ठीक है, यानी कि जीरो, यानी कि दो जीरो से जीरो, दो जीरो हो जाएगी, और पैंतीस को पाँच से, यानी कि पाँच पंचे पच्चीस की दो पाँच सत्ते पैंतीस और दो कितना हो जाएगा सैंतीस, इंटू में तीन पंजे पंद्रह की एक, तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस, ठीक है, तो कितना हो जाएगा जीरो पाँच सात पाँच बारह छः और ये कितना हो जाएगा छब्बीस दो सौ पचास, कितना हो गया छब्बीस दो सौ पचास। और कह रहा है कि संस्थान सी और डी के लिए नामांकित, अगर मैं सी का सी का परसेंटेज देखता हूँ तो एटीन हो जाएगा और डी का देखता हूँ तो कितना हो जाएगा अड़तीस, यानी कि टोटल, यानी कि सी और डी कितना हो जाएगा अड़तीस, ठीक है, अड़तीस परसेंट हो जाएगा किसका, यानी कि एक लाख अस्सी हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार, यानी कि दो जीरो से दो जीरो काट दोगे जीरो, ठीक है, यानी कि और अठारह अट्ठे कितना हो जाएगा, अठारह अट्ठे और अठारह तीन चौवन, चौवन और चौंसठ अड़सठ, ठीक है, यानी कि कितना हो जाएगा, यानी कि अड़सठ हज़ार चार सौ का कितना प्रतिशत है, तो ये देखो क्या हो जाएगा, यानी कि छब्बीस दो सौ पचास और अपॉन में कितना हो जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, यानी कि अड़सठ चार सौ, ठीक है, और इंटू में हंड्रेड, दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, और फिर बाद में दो तीन छः, दो चौके आठ, दो दूनी चार और दो एकम दो, दो तीन छः, दो एकम दो, दो दूनी चार और दो पंजे दस, ठीक है, यानी कि एक सौ इकतीस पच्चीस। इसके बाद में आपको क्या कर, इक्कीस से कट रहा है, यानी कि चार दो छः तीन नौ, तीन से कट रहा है और पाँच दो छः, पाँच दो सात आठ नौ तीन बारह, यानी कि तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन और तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, ठीक है, एक सौ चौदह और यहाँ से कट जाएगा, यानी कि तीन चौक बारह, तीन तीन नौ और दो बच जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, यानी कि तैंतालीस पचहत्तर। यानी कि अब इसके बाद में तो अब कटता नहीं है पूरा पूरा, तो फिर मैं इसको भाग कर लेता हूँ, ठीक है। एक चीज़ और भी है कि एक सौ चौदह करेंगे तो एक सौ चौदह या तीन सौ बयालीस हो जाएगा, यानी कि तीन पे जाएगा। ये जो आपको चार वाले ऑप्शन दिख रहे हैं ना, ये कट जाएगा, ठीक है, चार वाले ऑप्शन कट जाएगा, या तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा, यही आपका आंसर क्या क्या हो जाएगा, यानी कि चौंतीस हो जाएगा। एक सौ चौदह तिया कितना हो जाएगा, तीन सौ बयालीस हो जाएगा, और चार सौ सैंतीस और तीन सौ बयालीस जब मैं इसमें से घटा दूंगा, यानी कि सात में से दो जाएगा पाँच और तेरह में से चार जाएगा, कितना बचेगा, यानी कि नौ और ये पाँच। जाहिर सी बात है कि एक सौ चौदह को अगर मैं चार से मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आ जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा चार सौ छप्पन, जो कि यहाँ पे तो कितना है नौ सौ पचपन, कहीं ना कहीं तो ये आठ टाइम जाएगा, यानी कि का ऑप्शन जो हो जाएगा वो ए एकदम करेक्ट हो जाएगा। आपको पूरा आ, पूरा जो अकेडमिक के बच्चे होते हैं ना उस, उस तरीके से आपको पूरा आंसर नहीं निकालना है, ये चीज़ आप ध्यान में रख लो, ठीक है। आपको पता चल गया कि तीन है तो ये ऑप्शन ये ऑप्शन आपने काट दिया। आपको पास यहाँ दिख रहा है ये भी तीन है और ये भी तीन है, इसके बाद आठ है और उसके बाद चार है। तो ये देखो कि अगर मैं चार बार करता हूँ तो कितना चला जाएगा, चार सौ छप्पन हो जाएगा। और अगर मैं आठ टाइम करूँगा यानी कि चार टाइम में तो होगा ही नहीं ना, इससे ज़्यादा होगा। और आपको भी दिख रहा है कि नौ सौ पचपन है तो ज़्यादा बारी होगा, तो इसलिए जो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि ये इसका ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसके अंदर कुछ है नहीं ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं। कोई आदमी है और दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो वर्ष के लिए पैसा उधार लेता है और एक हज़ार नवासी की दो बराबर वार्षिक किस्तों में वापस भुगतान करता है, ठीक है। ऐसा समझ लो कि एक कोई बंदा है और दस प्रतिशत के हिसाब से दस प्रतिशत का अगर मैं फ्रैक्शन में चेंज करूँगा तो कितना हो जाएगा, एक के बटे में दस, यानी कि जो उसकी अमाउंट थी वो दस से कितनी, यानी कि अगर दस रुपये लेता है तो पहले महीने के बाद उसको कितने रुपए देने पड़ेंगे, ग्यारह रुपये देने पड़ेंगे। अगर मैं नेक्स्ट ईयर की बात करता हूँ तो दस धाम सौ और ये कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस। लेकिन देखो हर बार वो कितनी दे रहा है, एक हज़ार नवासी की दो किस्त दे रहा है, यानी कि यहाँ पे भी एक हज़ार नवासी देगा और यहाँ पे भी एक हज़ार नवासी देगा। तो आप एक बात बताओ कि यहाँ पे तो एक सौ इक्कीस, यहाँ पे क्या एक सौ इक्कीस है क्या, नहीं। तो यहाँ पे और यहाँ पे कैसे बदलाव हो सकता है, तो इस बदलाव को दूर करेंगे और इसको क्या करेंगे, इसको भी ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। जब यहाँ पे ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे, रेशियो को मेंटेन करेंगे, तो यहाँ से भी ग्यारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, ये भी एक सौ इक्कीस, और अगर मैं इनको टोटल करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा एक सौ दस और ये दो सौ कितना हो जाएगा दो सौ दस, ठीक है। और हमको क्या पूछ रहा था, उधार ली गई राशि, तो टोटल राशि तो यही है ना उधार ली गई, और इसकी जो किस्त है वो कितनी है एक हज़ार नवासी की, यानी कि कह सकते हो कि एक हज़ार यानी कि 121 यूनिट की वैल्यू एक हज़ार नवासी, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी 121 अपॉन में, और बोल रहा है कि कितनी राशि, यानी कि 210, यानी कि 210 क्या हो जाएगा इसके नीचे, देखो साफ साफ दिखाई दे रहा है इसका आंसर जो हो जाएगा सात का मल्टीपल हो जाएगा, यानी कि सात ही इक्कीस, ये आपका आंसर नहीं होगा, ठीक है। और सात दूनी चौदह और सात दूनी चौदह, चार सात सत्ते उनचास, ये आपका आंसर हो सकता है और ये भी आंसर नहीं होगा। और सात दूनी चौदह, चौदह के बाद छः, सात में तिरसठ, ये भी आंसर आपका नहीं होगा, ठीक है। कैसे मैंने पता लगाया, नीचे आपके पास सात नहीं दिख रहा है और ऊपर क्या है आपको सात दिख रहा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि सात का मल्टीपल और आपका एक हज़ार आठ सौ नब्बे जो, जो हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नहीं आपको मन लग रहा है तो देखो ग्यारह का, ग्यारह ग्यारह से काट दूंगा, ग्यारह निम निन्यानवे, ग्यारह निम निन्यानवे, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह निम निन्यानवे और नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, यानी कि अठारह सौ नब्बे, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको यही देख लेना था कि देखो दो सौ दस है और नीचे एक सौ इक्कीस है, देखो यहाँ पे सात का फैक्टर है यानी कि सेवन इंटू थर्टी देख, और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ग्यारह इंटू में ग्यारह, यानी कि यहाँ पे जो है ग्यारह और एक के अलावा और कोई गुणज यहाँ पे फैक्टर नहीं है। जब नहीं है तो यहाँ पे अगर सात नहीं है तो इस वाले सात को कैसे काट देगा, नहीं काट सकता ना, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा आपको इस तरीके से आपको देखना है। और तीन का मल्टीपल भी चेक कर सकते थे, ठीक है। डायरेक्ट देखोगे यानी कि आठ और एक नौ सात दो नौ, ये तो तीन का मल्टीपल है, ठीक है। तो यहाँ पे कन्फ्यूजन हो जाएगी, आप डायरेक्ट सात का मल्टीपल देखोगे और ऑप्शन बी लगा के आगे बढ़ोगे। क्वेश्चन नंबर छः, यानी कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे बहत्तर छियानवे से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में पाँच प्राप्त होता है, ठीक है। देखो अगर कोई भी नंबर अगर बहत्तर से डिवाइड हो रहा है तो इसका मतलब वो नंबर किससे, नौ से भी डिवाइड होगा। क्लियर बात हो गई। अगर मैं दो सौ तिरासी में से अगर मैं रिमाइंडर यानी कि जो पाँच बच रहा था अगर मैं घटा देता हूँ तो कितना हो जाएगा, यानी कि टू सेवन एट हो जाएगा। क्या टू सेवन एट नाइन से कटता है? नहीं कटता, तो आंसर होगा नहीं होगा, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करता हूँ पाँच सौ इकहत्तर की, अगर मैं इस पाँच सौ इकहत्तर में से अगर मैं पाँच घटा देता हूँ तो कितना हो जाएगा, यानी कि पाँच सौ, पाँच सौ छियासठ हो जाएगा, ठीक है। पाँच सौ छियासठ, छः छः बारह पाँच सत्रह, क्या नौ का मल्टीपल होगा? नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर भी होगा, बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। अगर इसी तरीके से देखूँ यानी कि पाँच सौ इक्यासी में से अगर आप पाँच घटा देते हो तो कितना हो जाएगा, यानी कि पाँच सौ, पाँच सौ छिहत्तर हो जाएगा, ठीक है। सात पाँच बारह छः अठारह, ये आपका आंसर हो सकता है, ठीक है। समझ में आ रही बात, ये आपका आंसर हो सकता है। और अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो इसमें से अगर मैं घटाऊंगा तो कितना हो जाएगा, यानी कि टू एटी एट हो जाएगा, आठ आठ सोलह दो अठारह, यानी कि ये भी क्या कट जाएगा, ये भी नौ से कट जाएगा। तो आपको क्या पता लगा, ऑप्शन ए ऑप्शन बी नहीं आता है, नौ से नहीं कट रहा है, ठीक है। तो आपके पास में ये ऑप्शन नहीं होगा। अब आप देखो, अब आप इससे चेक करोगे, जब इससे भी चेक करोगे तो यानी कि जब आप इसके फैक्टर निकालते हो तो यानी कि बारह अट्ठे छियानवे, यानी कि तीन का मल्टीपल होना चाहिए और क्या होना चाहिए, आठ का मल्टीपल होना चाहिए। आठ का मल्टीपल के लिए क्या करना चाहिए, यानी कि आठ सत्ते छप्पन, आठ दूनी सोलह, बिल्कुल हो रहा है, ठीक है। अगर आप बारह से काटते, अ, करते हो यानी कि, अ, यानी कि बारह चौक अड़तालीस और बारह चौक अड़तालीस और नौ बच जाएगा, और ये भी ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है। अब देखो, अब यहाँ पे क्या देखोगे, वो छोटी सी छोटी संख्या की बात कर रहा है। बताओ पाँच सौ छिहत्तर छोटी है, दो सौ अट्ठासी छोटी है, ठीक है, तो कौन सी छोटी है, यानी कि दो सौ अट्ठासी, तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। देखो बारह से भी कट जाएगा, बारह दूनी चौबीस और बारह चौक अड़तालीस कट रहा है ना, ठीक है। तो हर चीज़ यहाँ पे जो भी चीज़ यहाँ पे दी हुई थी वो सभी चीज़ क्या हो रही है, एकदम सेटिस्फाई हो रही है, फॉलो कर रही हैं सभी चीज़ें, तो इसलिए आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि उसने कहा था छोटी से छोटी संख्या, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। देखो बॉडमास का क्वेश्चन है और ये हमेशा आपको फंसाएगा पेपर में, ठीक है। तो जब ये फंसाएगा आपको तो इसको क्या है, इसको प्रेफरेंस नहीं देनी है, इसको लास्ट में प्रेफरेंस देनी है कि बेटे तेरे को लास्ट में देख लेंगे, ठीक है। और अब इसको देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे ना इसको टुकड़ों में सॉल्व करोगे, यानी कि आठ, आठ चौक बत्तीस, यानी कि बत्तीस इसके नीचे आ जाएगा और ठीक है चार, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, ठीक। <clears throat> अच्छा, चार दूनी आठ और चार अट्ठे बत्तीस, यानी कि छः और आठ, यानी कि दो तीन छः और दो चौके आठ, यानी कि इस सबको सॉल्व किया तो कितना आ गया, यानी कि तीन के बटे में चार आ गया, ठीक है। और नौ में से चार जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा, और यहाँ पे डिवाइड है, मल्टीप्लाई करूँगा तो चार और इस तरीके से आ जाएगा और बारह भी आ जाएगा, ठीक है। तीन चौक बारह और चार चौक सोलह पंचे अस्सी, यानी कि ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इतना ही करना था, ज़्यादा कुछ करना नहीं था, कुछ ही सेकंड का क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। साधारण ब्याज पर कोई चीज़ है इन्वेस्ट करी जा रही है और बारह वर्ष में वह चार गुनी हो जाती है। इधर देखना, यानी कि मान के चलो कोई पी थी और इसको बारह वर्ष लगे, बारह साल के अंदर क्या हो गई, यानी कि चार पी हो गई। अब एक बार बताओ, यानी कि पी तो उसने रुपये लगाए थे, कहीं इन्वेस्ट किए थे और चार पी हो रहा है, यानी कि यहाँ से इसको कितना एक्स्ट्रा मिल रहा है, यानी कि तीन पी, और ये तीन पी क्या है, ये आपका इंटरेस्ट है, ये आपका क्या है, ब्याज है दोस्त, ठीक है, ये ब्याज है। अब सिंपल सा आपको फॉर्मूला बचपन से पढ़ा है, क्या, मूलधन गुना दर गुना समय, पी इंटू आर. पी आपको पता है ये है और आर आपको पता है नहीं पता, ठीक है, आर आपको नहीं पता और टाइम आपको पता है कितना, बारह, और कितना हो जा रहा है इसमें, कितना रेट मिल, कितना इंटरेस्ट मिल रहा है, थ्री पी मिल रहा है, ठीक है। इस पी से ये वाला पी काट दूंगा, ठीक है, और तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तो आर कितना हो जाएगा, आर आपका हो जाएगा पच्चीस परसेंट, यानी कि इसको काट दिया तो आर आपके पास मिल गया है, कितना मिल गया, पच्चीस परसेंट। समान दर पर यह राशि कितने वर्ष में स्वयं की दस गुना हो जाएगी, फिर से वही देखो, यानी कि पी से कितना हो रहा है, दस गुना हो रहा है, ठीक है, यानी कि यहाँ से इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, नाइन पी मिल रहा है, बस वही फिर से लगा देंगे, यानी कि पी इंटू में, और आपकी बार क्या पूछ रहा है, आपकी बार वो टाइम पूछ रहा है किस टाइम में, तो टाइम आपको नहीं पता है लेकिन रेट आपको पता है, यानी कि सेम रेट पर बोल रहा था, यानी कि रेट कितना है, पच्चीस परसेंट है, और यह कितना हो रहा है, यानी कि नौ पी हो रहा है, ठीक है। तो पी से फिर से मैंने पी काट दिया, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, और ये चार इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टाइम कितना आ जाएगा, चार नहीं छत्तीस, यानी कि छत्तीस वर्ष, यानी कि आपका ऑप्शन डी इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन था, कोई ज़्यादा टफ नहीं था। अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं कि कोई लड़की साइकिल से बिंदु ए से बिंदु बी तक 25 किलोमीटर की दूरी दो घंटा बीस मिनट में तय करती है। यानी कि मान के चलो कि इस तरीके की दूरी है, ठीक है, यानी कि ए से बी तक 25 किलोमीटर की दूरी दो घंटे में तय करती है। बिंदु ए से 15 किलोमीटर तक साइकिल समतल है, ठीक है, यानी कि अगर मैं बिंदु ए से स्टार्ट करता हूँ और 15 किलोमीटर तक, यानी कि जो रोड है ना बिल्कुल क्या है, प्लेन है, और फिर इसके बाद सड़क में बिंदु बी तक नीचे की ओर ढाल है, यानी कि इस तरीके की रोड है, समझ रहे हो बहुत, ठीक है, इस तरीके की रोड है। और समतल सड़क पर लड़की की औसत चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो ढलान पर उसकी औसत चाल क्या होगी, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था। मान के चलो कि ये पंद्रह पंद्रह किलोमीटर ये है तो ये कितना हो जाएगा, 10 किलोमीटर हो जाएगा, सिंपल सी बात है। और इसको कितना टाइम लग रहा था, यानी कि दो घंटा बीस मिनट लग रहा था। अगर मैं देखूं यानी कि पंद्रह, ठीक है, पंद्रह और समतल सड़क पर इसकी जो स्पीड है वो कितनी है, दस है, ठीक है, ये दस और, और ये दस और इसकी नहीं पता आपको तो एक्स मान लो, और टोटल मिला के कितना लग, लग रहा है, दो घंटा बीस मिनट, यानी कि दो सही में एक बटा तीन, तीन दूनी छः और एक सात के बटे में क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अभी क्या करोगे, यानी कि दस एक्स अपॉन में ये वाला इधर आ जाएगा, यानी कि पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस, यानी कि सात के बटे में तीन माइनस का तीन के बटे में दो, ठीक है, यानी कि दो सत्ते चौदह, तीन तिया नौ और तीन दूनी छः, यानी कि चौदह में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा, यानी कि पाँच के बटे में छः, ठीक है, यानी कि दस अपॉन में एक्स is equal to में पाँच के बटे में छः, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, यानी कि छः दूनी बारह, एक्स is equal to कितना हो जाएगा, यानी कि बारह किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि ऑप्शन आपका बी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चीज़ें समझने वाली थी और कुछ नहीं था इस क्वेश्चन में, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। अब तक आपको लग रहा होगा कि बिल्कुल आसान पेपर था, ठीक है, ये कहाँ से आपको टफ लग गया मुझे समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, दो दो समरूप बेल बेलनाकार जगों की ऊंचाई, ठीक है, एक तरह से देखना कि ये तो जग है, ठीक है, समरूप है, और इनका जो ऊंचाई हो कितनी है, यानी कि पाँच है, और इसकी कितनी है, यानी कि ये ये जग है और इसकी ऊंचाई कितनी है, यानी कि आठ है। यदि छोटे जग की धारिता कितनी है, यानी कि चौंसठ सेंटीमीटर की क्यूब है, और, और बड़े जग की पूछ रहा है, ठीक है। अब एक बार बताना यार, इसको कहीं ना कहीं हम सिमिलरिटी से चेक करें, सिमिलरिटी से देखेंगे इसको, ठीक है। अच्छा एक बार बताओ, यानी कि ये पाँच है और ये आठ है, तो आप क्या कह सकते हो, यानी कि पाँच, अगर मैं इसका वॉल्यूम निकालूंगा एक तरीके से, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, यानी कि पाँच यानी कि एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और इसकी निकालूंगा तो कितना हो जाएगा, यानी कि इसका निकालता हूँ तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह हो जाएगा। लेकिन इसका तो आपको नहीं पता ना, यानी जो भी चीज़ पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, यानी कि धारिता पूछ रहा है। तो अब क्या देखोगे, यानी कि इसकी वैल्यू दे रखी है, इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, यानी कि चौंसठ दे रखी है, है ना, ठीक है। इतने यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है, चौंसठ, ठीक है, यानी कि ये एक यूनिट की वैल्यू निकालोगे तो चौंसठ के बटे में कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस। आपको इसकी निकालनी है, इंटू में कितनी हो जाएगी, यानी कि पाँच सौ बारह।
ठीक है। अच्छा एक बार देखना, एक सौ पच्चीस एकम एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस दूनी कितना होता है ढाई सौ, और ढाई सौ को दो से करोगे तो कितना हो जाएगा पाँच सौ, तो कहीं ना कहीं फोर पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है, फोर पॉइंट समथिंग, यानी कि कोई ज़्यादा तो आएगा नहीं, फोर पॉइंट समथिंग, यानी कि चार चौक सोलह, चार छः के चौबीस और एक पच्चीस, यानी कि जो इसका आंसर होगा दो सौ छप्पन से हल्का सा ज़्यादा होगा, कोई ज़्यादा बहुत बड़ा अंतर नहीं होगा, यानी कि दो सौ छप्पन से ज़्यादा। देखो एक सौ दो तो नहीं होगा, एक सौ तिरसठ नहीं होगा, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा, ठीक है, यही आपको दिख रहा है, यानी कि ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब पूरा भाग मत करते बैठना इसके अंदर, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। कोई व्यापारी है और चालीस प्रति किलोग्राम की दर से पाँच सौ किलोग्राम चीनी खरीदता है, यानी कि चालीस के रेट से और पाँच सौ के जी चीनी खरीदता है, और अगर ये खरीदता है तो इसको जो टोटल एक्सपेंडिचर हो गया वो कितना हो गया, चार पंजे बीस, यानी कि बीस हज़ार रुपये हो गया, ठीक है, कितना हो गया, बीस हज़ार रुपये हो गया टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है। यदि वह दो सौ किलोग्राम चीनी दस प्रतिशत के लाभ पर, टोटल पाँच सौ के जी थी, पाँच सौ के जी में से क्या कर रहा है, पाँच सौ के जी में से यानी कि दो सौ के जी कितने के हिसाब से, यानी कि दस परसेंट एक्स्ट्रा पे, यानी कि दस परसेंट अगर आप इसका निकालते हो तो कितना हो जाएगा, यानी कि चवालीस, यानी कि टोटल रेट निकालते हो तो कितना हो जाएगा, चवालीस दूनी कितना हो जाएगा, अट्ठासी सौ, यानी कि आठ हज़ार आठ सौ की कौन सी चीनी बेच रहा है, कितने के जी, दो सौ के जी। इसके बाद क्या कह रहे हैं, यानी कि एक सौ बीस के जी, यानी कि एक सौ बीस के जी पाँच प्रतिशत की हानि पर, इसका दस प्रतिशत तो चार निकला था तो पाँच प्रतिशत कितना हो जाएगा दो, तो कितने पे बेचेगा, यानी कि अड़तीस रुपये पे। अगर मैं इसको करता हूँ तो बारह अट्ठे कितना हो जाएगा, छियानवे की नौ बारह तीन छत्तीस और नौ कितना हो जाएगा, पैंतालीस सौ साठ, ठीक है, यानी कि पैंतालीस सौ साठ। अब आपके पास में कितनी चीनी बच गई, यानी कि दो सौ तीन सौ बीस कितना हो जाएगा, फिर एक सौ अस्सी चीनी बच गई। और क्या रहा है कि अपने प्रारंभिक निवेश पर बारह प्रतिशत लाभ के लिए, यानी कि अगर मैं बीस हज़ार का बारह प्रतिशत निकालता हूँ तो बारह दूनी कितना हो जाएगा, चौबीस, चौबीस सौ, ठीक है। तो अगर मैं इसके अंदर चौबीस सौ जोड़ता हूँ, ठीक है, तो ये टोटल कितना हो जाएगा, यानी कि बाईस सौ चार सौ, यानी कि बाईस चार सौ हो जाएगा, यानी कि इतने में इसको बेचना चाहिए। और अगर मैं यहाँ तक देखूँ तो कितने का बेच रहा है, यानी कि आठ हज़ार, यानी कि आठ हज़ार आठ सौ में चार हज़ार पाँच सौ साठ अगर मैं जोड़ देता हूँ, जीरो छः आठ पाँच तेरह आठ चार बारह और एक तेरह, यानी कि तेरह तीन सौ साठ, यानी कि अगर मैं इसमें से तेरह तीन सौ साठ घटा दूँ, ठीक है, जीरो दस में से छः जाएगा चार और जीरो और बारह में से तीन जाएगा नौ, यानी कि नौ हज़ार चालीस, यानी कि ये वाली जो चीनी है वो कितने में बेचेगा, नौ हज़ार चालीस में बेचेगा। इतनी क्वांटिटी है, इतने की बेच रहा है तो इसका रेट निकल जाएगा, आराम से निकल जाएगा। इसको भाग कर दोगे किससे, एक हज़ार एक सौ अस्सी से, सॉरी एक हज़ार एक सौ अस्सी से भाग करोगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, नौ दूनी अठारह और ये तो नहीं जाता है, ठीक है। तो इसको क्या करोगे, अब अठारह से काटो, अठारह पंचे नब्बे, फिफ्टी पॉइंट समथिंग आ जाएगा, जो कि आपके पास में एक ही ऑप्शन दे रखा है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से कर लेना, आसान क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा है नहीं इसके अंदर, लोचा ही नहीं है कुछ भी किसी भी तरीके से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह देख लेना, किसी कर्मचारी को उसके वेतन में दो क्रमागत वृद्धि मिलती है, ठीक है, यानी कि जो उसका वेतन है वो बढ़ता है, दो क्रमागत वृद्धि बढ़ मिलती है, जिसके परिणाम स्वरूप उसका जो वेतन है प्रारंभिक वेतन का ढाई गुना हो जाता है। यानी कि अगर एक था अब कितना हो जा रहा है, यानी कि ढाई गुना हो जा रहा है। इसको पॉइंट में है, इसको नॉर्मल से चेंज कर लेता हूँ, दो से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये पाँच हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या कह रहे हैं, उसकी पहली प्रतिशत वेतन वृद्धि ज्ञात करें यदि दूसरी प्रतिशत दो, जो दूसरी प्रतिशत वेतन वृद्धि है वो पहले की तुलना में चार गुना अधिक है। अच्छा एक बात देखना, एक बात क्या देखोगे कि मान के चलो कि यहाँ से यहाँ तक कितना रेट बढ़ रहा है, देखो यानी कि तीन बढ़ रहा है कितने पे, यानी कि दो पे, इंटू में क्या कर दोगे हंड्रेड है ना, यानी कि दो पंजे दस, यानी कि कितना बढ़ रहा है टोटल एक सौ पचास बढ़ रहा है। समझ लो बात, ध्यान से देखना, यानी कि यहाँ से यहाँ तक कितना बढ़ गया, यानी कि अगर मैं नेट रेट निकालूंगा कितना बढ़ जाएगा दोस्त, एक सौ पचास परसेंट बढ़ जाएगा, बढ़ गया एक सौ पचास परसेंट। अब आप आ जा, आ जाओ ऑप्शन में, अगर पहला रेट इसका ये है तो दूसरा रेट इसका कितना हो जाएगा चार गुना, तो बारह चौक कितना हो जाएगा अड़तालीस। यानी कि आप देखो यार आपको चाहिए एक सौ पचास परसेंट, जब आप इसका नेट रेट निकालोगे ना तो यार इसका नेट रेट सौ परसेंट भी नहीं आ रहा है, ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। अब देख लो जब बारह नहीं होगा तो दस कहाँ से हो जाएगा, अपने आप कट गया। अब आपके पास में दो ऑप्शन है, पच्चीस या पचास। अगर आपका रेट कितना है पच्चीस है तो आपका जो दूसरा रेट हो जाएगा पच्चीस चौक सौ हो जाएगा, ठीक है। नेट रेट निकालोगे तो पच्चीस प्लस में सौ और पच्चीस सौ, ठीक है, पच्चीस प्लस इंटू में सौ कितना हो जाएगा पच्चीस सौ, ठीक है। और इसको सौ से जब डिवाइड करोगे तो दो जीरो से, यानी कि एक सौ पच्चीस और पच्चीस कितना हो जाएगा एक सौ पचास परसेंट, यानी कि जो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा आंसर, आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये पचास क्या होगा, नहीं हो जाएगा, ठीक है, नहीं होगा। तो इस तरीके से आप करोगे, बेहतरीन ढंग से आपको सब चीज़ समझ में आ रही होगी, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। और अगर आपको किसी भी तरीके से कोई समस्या है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। इस तरीके से करोगे बहुत जल्दी हो जाएगा, कोई ज़्यादा इसमें क्वेश्चन नहीं था, मुश्किल से दस पंद्रह सेकंड का क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यानी कि प्रत्येक सत्रह सौ अट्ठाईस आयतन वाले चार ठोस घनों को दो पंक्तियों में रखा जाता है, ठीक है। इस तरीके से देखना कि एक ये घन है, ठीक है, एक ये घन है और दो पंक्ति में रखा जा रहा है, यानी कि चार घन है, ठीक है, चार घन है। और इस तरीके से देखो ये दो घन हो गए, ठीक है, ये दो घन हो गए। अगर मैं इसको और इस तरीके से बनाता हूँ, ये देखो ये एक घन था, ये भी एक घन था, और ये इसको अगर मैं जोड़ देता हूँ तो इस तरीके से बन जाएगा, है ना, बन जाएगा ना।
ठीक है, एक पंक्ति में दो घन बना दिए, बिल्कुल। देखो 1728 है तो इसका मतलब जो इसकी साइड हो जाएगी कितनी हो जाएगी, 12, और इसकी कितनी हो जाएगी, 12। अगर मैं इस सब की साइड देखता हूँ तो ये टोटल मिला के कितनी हो जाएगी, 24। अब क्या कह रहा है कि दो एक और पंक्ति बनाई गई, तो एक और पंक्ति बनाई गई तो कहीं ना कहीं वो इस तरीके से ही बनाई जाएगी, है ना। देखो ठीक है, ये इस तरीके से बनाई जाएगी बिल्कुल, ठीक है। तो एक बार बताना कि ये 12 है तो ये भी कितना हो जाएगा, ये भी 12 हो जाएगा, बोलो हो जाएगा ना। तो ये 12 तो ये टोटल कितनी हो जाएगी, 24, और ये जो इसकी ऊंचाई है वो कितनी हो जाएगी, 12 हो जाएगी, ठीक है। अब क्या कह रहा है, जो इससे ये वाली जो पूरी आकृति बन रही है, यानी कि ये वाली जो फिगर बन रही है, इसका क्या बन रहा है, इसका क्या पूछ रहा है, ठोस का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है, यानी कि क्या हो जाएगा, यानी कि 24, यानी कि 24 इंटू में 24 कितना हो जाएगा, प्लस में 24 इंटू में 12, 24 इंटू में 12 प्लस में 12 इंटू में 24, ठीक है, 12 इंटू में 24, और क्या कर दोगे इसको 2 से मल्टीप्लाई, देखो वही है, यानी कि टू ए बी प्लस में बी सी प्लस में सी ए, ये फॉर्मूला सबको पता है, ठीक है। चौबीस चौबीस कितना हो जाएगा, यानी कि 576 हो जाएगा, और बारह चौक अड़तालीस की, अड़तालीस की चार, बारह दूनी चौबीस और चार कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, और ये भी कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, ठीक है। दो सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठाईस कितना हो जाएगा, पाँच सौ छिहत्तर ही होगा मेरे ख्याल से। अट्ठाईस दूनी छप्पन, आठ आठ सोलह, और ठीक है यही हो जाएगा, ठीक है। पाँच सौ छिहत्तर दूनी कितना हो जाएगा, यानी कि पाँच सौ छिहत्तर को दो से करोगे, दो छः बारह, दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, दो पंजे दस और एक ग्यारह सौ बावन, और ग्यारह सौ बावन को आप क्या करोगे, दो से मल्टीप्लाई कर दोगे, दो दूनी चार, दो पंजे दस, दो एकम दो और एक तीन, दो एकम दो, यानी क्या आ जाएगा आपका आंसर, यानी कि तेईस सौ चार, जो कि आपको ऑप्शन सी में दिख रहा होगा, ठीक है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ सभी को समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है कि निम्न में से किस संस्थान में उस संस्थान में नामांकित उम्मीदवारों की संख्या के संदर्भ में उत्तीर्ण उम्मीदवारों का प्रतिशत सबसे अधिक है। अगर मैं बी की बात करता हूँ, ठीक है, और ई एफ जी में संस्था में नामांकित उम्मीदवार, इसने हमारा काम आसान कर दिया, ये आपको दिया हुआ है, ठीक है। एक बार क्वेश्चन और देख लेते हैं, किस संस्थान में उस संस्थान में नामांकित उम्मीदवारों की संख्या के संदर्भ में उत्तीर्ण उम्मीदवारों का प्रतिशत सबसे अधिक है। अगर मैं बात करता हूँ बी, बी आपको ये दिखाई दे रहा है, यानी कि पंद्रह परसेंट, यानी कि अगर आप पिचहत्तर का पंद्रह परसेंट निकालोगे, यानी कि अगर आप पिचहत्तर हज़ार का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, ठीक है, और पंद्रह पंचे पिचहत्तर की सात पंद्रह सत्ते, पंद्रह सत्ते कितना होता है एक सौ पाँच और सात कितना हो जाएगा एक सौ बारह, ठीक है, यानी कि ग्यारह हज़ार दो सौ पचास। यानी कि अगर मैं बी की बात करता हूँ तो बी में नामांक नामांकित कितने थे अठारह हज़ार और पास कितने हो रहे हैं ग्यारह हज़ार दो सौ पचास। इतना चीज़ समझ में आ गई। अब आगे देखो, अगर मैं ई की बात करता हूँ तो ई में कितना है बीस प्रतिशत, पिचहत्तर दूनी कितना हो जाएगा एक सौ पचास, यानी कि बी में कितने बच्चा पास हो रहा है, यानी कि पंद्रह हज़ार, ठीक है, यानी कि बी में कितना हो रहा है, पंद्रह हज़ार। इसी तरीके से अगर मैं एफ में देखूँ, एफ कितना है, यानी कि पंद्रह प्रतिशत है, यानी कि एफ में भी कितना बच्चा पास हो रहा है, यानी कि ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, पंद्रह प्रतिशत आप यहाँ निकाल चुके हो, बार बार निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर मैं जी की बात करता हूँ तो जी में कितना बच्चा पास हो रहा है, यानी कि जी कितना है बीस प्रतिशत, तो कितना हो जाएगा पंद्रह हज़ार, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब देखना है, देखो सबसे पीछे देखो इसके बीच में डिफरेंस, यानी कि इसके बीच में डिफरेंस सबसे ज़्यादा, मतलब ज़्यादा ही होगा, ठीक है। और अगर मैं बी की बात करता हूँ, बी और अठारह, ठीक है, और बी तो क्या है, ये ये था क्या बी, ई कितना था, ई बीस प्रतिशत था, ठीक है, ये ई बीस प्रतिशत था, एफ होगा ये, ठीक है, ये एफ होगा, और बी भी पंद्रह प्रतिशत था, ठीक है। यानी कि अगर मैं ई की बात करता हूँ, ई कितना है बीस प्रतिशत है, बीस प्रतिशत पंद्रह हज़ार हो जाएगा, यानी कि ई कितना है पंद्रह हज़ार। इसके बीच में भी डिफरेंस क्या है, बहुत ज़्यादा है। अगर मैं एफ की बात करता हूँ तो एफ में डिफरेंस कितना है, यानी कि इक्कीस हज़ार छः सौ और ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, ये भी ज़्यादा है। और अगर मैं जी की बात करता हूँ, देखना दोस्त, यानी कि जी के अंदर जो इनरोल्ड बच्चे थे सोलह हज़ार दो सौ और पास कितने हो रही हैं पंद्रह हज़ार, तो सबसे ज़्यादा पर जो इनका डिफरेंस है सबसे कम यही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि जी हो जाएगा। यानी कि जी में जो परसेंटेज था पास होने का वो सबसे ज़्यादा है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, जी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप देखोगे डिफरेंस निकालोगे, जिसका डिफरेंस सबसे कम होगा वही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेना आप। किसी छात्र द्वारा गणित में, गणित, रसायन विज्ञान और भौतिक में, यानी कि फिजिक्स में, यानी कि मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स में प्राप्त किए गए अंक क्रमश दो सौ में से एक सौ पचानवे, ये एक सौ पचानवे मिल रहा है किसको, यानी कि मैथ्स में मिल रहा है, ठीक है। और केमिस्ट्री में कितना मिल रहा है, केमिस्ट्री में मिल रहा है एक सौ अस्सी में से एक सौ तैंतीस, ठीक है, ये केमिस्ट्री मिल रहा है। और फिजिक्स में कितना मिल रहा है, फिजिक्स में मिल रहा है इसको वन फिफ्टी थ्री, कितने में से, एक सौ साठ में से, कितने में से, एक सौ अस्सी में से, कितने में से, दो सौ में से, ठीक है। अगर मैं टोटल नंबर ऑफ मार्क्स देखता हूँ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ और पाँच सौ चालीस, ठीक है, टोटल कितने मार्क्स हो गए पाँच सौ चालीस। और ये गेट कितने कितने प्राप्त कर रहे हैं, सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ पचानवे, तीन सौ पचानवे और पचास, तीस, अस्सी, छियासी, ठीक है, यानी कि छः पाँच ग्यारह और दस अठारह और कितना चार सौ इक्यासी, यानी कि इनको नंबर कितना मिल रहा है, यानी कि टोटल मिल रहा है चार सौ इक्यासी। तो बोल रहा है कि उसका औसत प्राप्त अंक प्रतिशत पूछ रहा है, यानी कि चार सौ इक्यासी उसको मिल रहा है कितने में से, पाँच सौ चालीस में से, और इंटू में क्या हो जाएगा हंड्रेड, जीरो से जीरो काट दोगे, ठीक है। और फिर यानी कि ये सत्ताईस हो जाएगा और ये पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच एकम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस की चार, पाँच चौके बीस और चार कितना हो जाएगा चौबीस और अपॉन में कितना हो जाएगा सत्ताईस। अब देखना यानी कि जो इसका आंसर होगा सत्ताईस को अगर मैं नौ से करूँगा तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस को अगर नौ से तो ज़्यादा हो जाएगा, सत्ताईस को आठ से ही करता हूँ तो आठ सत्ते कितना हो जाएगा छप्पन की पाँच, आठ दूनी सोलह, पाँच कितना हो जाएगा इक्कीस, दो सौ सोलह, ठीक है। यानी कि सत्ताईस अट्ठे कितना हो जाएगा दो सौ सोलह, इसमें से घटा दोगे आप, अगर दो सौ चालीस में से दो सौ सोलह घटाया, दस में से छः जाएगा चार बचेगा, तीन में से एक जाएगा दो बचेगा, ठीक है, चौबीस और कितना हो जाएगा दो सौ पैंतालीस, ठीक है। यानी कि दो सौ पैंतालीस, सत्ताईस को अगर आप नौ से करते हो तो नौ सत्ती कितना हो जाएगा तिरसठ की छः, नौ दूनी अठारह, छः कितना हो जाएगा दो सौ तैंतालीस, यानी कि एटी नाइन पॉइंट समथिंग आएगा। और एक ही ऑप्शन है ऑप्शन डी, यही क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। अड़तालीस ग्राम वजन वाले अर्ध कीमती रतन की कीमत कितनी है, यानी कि दो लाख तीस हज़ार चार सौ है। यह दो टुकड़ों में टूटा हुआ है, इसके जिनके वजन का अनुपात कितना है पाँच और सात है। यदि कीमत वजन के वर्ग के समानुपाती है तो हानि बतानी कितनी हो जाएगी, यानी कि सात पाँच बारह, बारह का अगर करते हो तो कितना हो जाएगा एक सौ चवालीस। इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, इसका वर्ग करोगे तो एक सौ चवालीस हो जाएगा ना, और इसकी कीमत कितनी दे रखी है दो सौ तीस चार सौ, ठीक है। अब देखो यानी कि अगर मैं इसको इसके जो इसका पार्टिसिपेट कर रखा है पाँच और सात में बांटा हुआ है, यानी कि पाँच पंचे पच्चीस और सात सत्ते उनचास, यानी कि नौ पाँच चौदह और ये कितना हो जाएगा चौहत्तर, ठीक है। यानी कि थी इतने की, इतने की बेची जा रही है तो लॉस कितने का हो जाएगा, यानी कि सत्तर का। सत्तर की वैल्यू निकालनी है, यानी कि एक की वैल्यू निकालो कितना आ जाएगा दो सौ तीस चार सौ, और एक की वैल्यू निकालोगे तो एक सौ चवालीस और सत्तर निकालना है तो ये सत्तर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आंसर देख लो यार दोस्त, सात का मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन ये आंसर नहीं होगा और सात ये आंसर हो सकता है, ठीक है। और इसके अंदर क्या देख सकते हो, चार तीन सात और दो नौ <coughs> काट लो, ठीक है। नौ एकम नौ और पाँच नौ छः के चौवन, नौ दूनी अठारह, पाँच, ठीक है, पाँच नौ पंचे पैंतालीस, पाँच नौ छः चौवन, जीरो, सोलह को सोलह से हो जाएगा, ठीक है। और ये सोलह सौ, तीन जीरो आ जाएगी और सोलह सत्ते कितना हो जाएगा एक सौ बारह, यानी कि ऑप्शन आपका डी एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लेते हैं, क्या कह रहा है कि संस्थान ए में नामांकित होने वाले उम्मीदवारों की संख्या संस्थान ए में पंद्रह प्रतिशत, यानी कि अठारह को अगर आप पंद्रह से मल्टीप्लाई करते हो तो कितना हो जाएगा अठारह पंचे नब्बे की नौ, अठारह कम अठारह और नौ कितना हो जाएगा यानी कि सत्ताईस, ठीक है। और जी में उत्तीर्ण होने वाले उम्मीदवार यानी कि जी में कितना है बीस, यानी कि एक सौ पचास, ठीक है। यानी कि तीन निम सत्ताईस और तीन पंजे पंद्रह, नौ रेशो पाँच, यानी कि ऑप्शन ए इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर अठारह, ठीक है, यानी कि नौ, नौ में इक्यासी अपॉन में नौ प्लस में नौ, ठीक है, नौ, ठीक है, नौ में इक्यासी, वन अपॉन में नौ प्लस में नौ, नौ में इक्यासी और एक बयासी के बटे में नौ, ठीक है। नीचे का सॉल्व करता हूँ, यानी कि नौ के बटे में नौ इंटू में नौ और प्लस में नौ, नौ से नौ कट गया और कितना हो जाएगा, नौ नौ अठारह हो जाएगा, ठीक है, अपॉन में अठारह, ठीक है, तो बयासी अपॉन में नौ और अठारह यहीं पे हो जाएगा, ठीक है, तो दो चौके आठ, दो एकम दो और दो में अठारह, तो कितना हो जाएगा फोर्टी वन अपॉन में कितना हो जाएगा नौ में इक्यासी। ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन आपका डी इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। पी और क्यू दो शहर है, ठीक है, पी और क्यू दो शहर हैं, ये देखो दो शहर, पी और क्यू दो शहर हैं। कोई आदमी पचास किलोमीटर की औसत चाल से पी से क्यू तक जाता है, यानी कि पचास किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से इसकी तरफ जाता है, किसकी तरफ, क्यू की तरफ, और चार घंटे यहाँ पे क्या करता है, वेट करता है, आराम करता है, ठीक है, और फिर यहाँ से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की औसत चाल से चलते हुए पी पर वापस पहुँच जाता है, ठीक है, यानी कि चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ये इसकी तरफ वापस पहुँच जाता है। तो बोल रहा है और इसको टोटल मिला के कितने घंटे लग रहे हैं, यानी कि बाईस घंटे लग रहे हैं, तो उसकी औसत चाल बतानी कितनी हो जाएगी, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, यानी कि अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस अगर मैं एक्स मानूँ तो इसको कितना टाइम लग रहा है, यानी कि कितने की स्पीड से, पचास की स्पीड से, और यहाँ से यहाँ तक तो एक्स है, फिर वापस आ रहा है, और कितने की स्पीड से, चालीस की स्पीड से। अच्छा टाइम कितना लगेगा, चार घंटे वेट कर रहा है, टोटल बाईस घंटे, तो टाइम कितना लगेगा इसको, अठारह घंटे लग जाएगा कि नहीं, ठीक है। यानी कि अगर मैं इसका एलसीएम निकालता हूँ तो कितना हो जाएगा दो सौ, यानी कि पचास, यानी कि चार एक्स हो जाएगा और ये पाँच एक्स हो जाएगा और दो सौ, यानी कि अठारह इंटू में कितना हो जाएगा दो सौ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि नौ एक्स is equal to में कितना हो जाएगा, यानी कि अठारह इंटू में ये दो सौ हो जाएगा, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, तो एक्स कितना हो जाएगा, यानी कि चार सौ हो जाएगा। यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो जाएगी चार सौ, और टोटल दूरी कितनी हो जाएगी आठ सौ, और टाइम कितना लग रहा है यानी कि बाईस घंटे, तो इसकी एवरेज स्पीड कितनी हो जाएगी दो एकम दो और दो चौके आठ, ठीक है, यानी कि ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस, एक ही ऑप्शन है, तीन से स्टार्ट हो रहा है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है और कुछ करने की जरूरत है नहीं इसके अंदर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं। किसी विद्यालय में कक्षा दस के तीन सेक्शन में छात्रों की संख्या का अनुपात कितना दे रखा है, तीन पाँच आठ दे रखा है, यानी कि आ, क्लास दस के दो तीन सेक्शन है, ये इस तरीके से हैं, और इसके अंदर जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो कितने हैं, तीन पाँच और आठ, ठीक है। यदि तीनों सेक्शन में क्रमशः पंद्रह तीस पंद्रह, यानी कि ये देखो पंद्रह तीस और पंद्रह अधिक, यानी कि इसके अंदर जोड़ दिए गए, ठीक है, ये जोड़ दिए गए, जो अब रेशो है वो कितना हो जाता है, चार सात और नौ हो जा रहा है, ठीक है।
चार सात नौ हो जा रहा है। अब अब क्या कह रहा है कि नए दाखिले से पहले छात्रों की कुल संख्या, यानी कि यहाँ से छात्रों की संख्या कुल पूछ रहा है कितना हो जाएगा, आठ पाँच तेरह तीन सोलह। देखो जब भी इस तरीके का क्वेश्चन है आठ पाँच तेरह तीन सोलह, यानी कि जो आंसर होगा वो सोलह का मल्टीपल होगा, और बदकिस्मती से सोलह का मल्टीपल यानी कि सोलह दूनी बत्तीस, सोलह यानी कि सभी क्या है सोलह का मल्टीपल है, ठीक है, सोलह एकम सोलह, सोलह पंचासी, ठीक है, तो सभी क्या है, सभी सोलह का मल्टीपल है, तो ये तो आपका तरीका फेल हो गया, ठीक है। जब ये तरीका फेल हो गया, अगर आप यहाँ से देखते हो यानी कि नौ चार तेरह सात बीस, और इसके अंदर कितना जोड़ दोगे, यानी कि पंद्रह दूनी तीस, साठ जोड़ दोगे, ये चार सौ साठ हो जाएगा, ये भी बीस से भाग होता है, ये साठ जोड़ोगे तीन सौ अस्सी तो ये बीस से भाग होता है, अगर इसके अंदर साठ जोड़ोगे तब भी दो सौ बीस, तब भी तब भी भाग होता है बीस से, और इसके अंदर अगर साठ जोड़ दो तो तीन सौ, तब भी बीस से भाग होता है, ठीक है। तो ये तरीका आपका फेल हो गया यहाँ पे, जो जो मल्टीपल के तरीके हो गए, ठीक है, वो यहाँ पे फेल हो गया। अब इसके बाद में क्या करोगे, बेसिक तरीका बचता है आपके पास में एक्स मान के, यानी कि आप देखोगे तीन एक्स और अपॉन में क्या हो जाएगा, यानी कि पाँच एक्स, और इसके अंदर कितने जोड़ रहे थे, पंद्रह जोड़ रहे थे, इसके अंदर कितने जोड़ रहे थे तीस, और इनका रेशियो कितना हो जाता है चार और सात हो जा रहा था, ठीक है। यानी कितना हो जाएगा, अगर मैं देखता हूँ तो सात या इक्कीस एक्स हो जाएगा, और पंद्रह सत्ते कितना हो जाएगा, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो जाएगा, ठीक है, चार पंजे बीस एक्स हो जाएगा, और चार चार तिया बारह, यानी कि ये एक सौ बीस हो जाएगा। यहाँ से घटेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी होगी दोस्त, यानी कि पंद्रह आ गई, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, इसका बात करता हूँ तो पंद्रह पंचे कितना हो जाएगा, यानी कि पंद्रह पंच पचहत्तर, और पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी कि ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस, और एक सौ बीस कितना हो जाएगा दो सौ चालीस। तो इनिशियल वैल्यू कितनी थी दो सौ चालीस, यानी कि ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन आपका डी, इसका एकदम राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, और किसी को भी अगर कुछ भी डाउट होता है तो ज़रूर यार ग्रुप में बताएं, ठीक है, या फिर हम कोई लिंक देंगे टेलीग्राम का ग्रुप में ही, ठीक है, तो वहाँ पे आप जुड़ जाना, ठीक है, तो वहाँ से भी आपके डाउट कंप्लीट हो जाएंगे, कोई ना कोई बता ही देगा या फिर हम में से ही कोई बता देगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लेते हैं। ए किसी काम को आठ दिन में कर सकता है, ठीक है, देखो ए किसी काम को आठ दिन में कर सकता है और बी उसी काम को बारह दिन में कर सकता है। जब वे एक साथ दिन करते, मतलब वे एक साथ चार दिन कार्य करते हैं। अगर मैं इसका एलसीएम देखता हूँ तो कितना आ जाएगा चौबीस, आठ तीन चौबीस, बारह दूनी चौबीस। अगर ये चार दिन तक काम कर रहे हैं, तीन दो पाँच इंटू में चार, कितना यूनिट काम कर देंगे दोस्त, यानी कि बीस। टोटल काम कितना था चौबीस, बीस काम हो गया, रिमेनिंग काम कितना बचा है, यानी कि रिमेनिंग काम बचा है आपके पास में चार यूनिट, ठीक है। ये चार काम बचा है और इसको कौन कर रहा है, इसको कर रहा है आपका सी, सी कर रहा है कितने दिन में, दो दिन में। अगर मैं पूरे काम की बात करूं तो टोटल काम कितना था चौबीस, ठीक है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक आने में किससे से मल्टीप्लाई करनी पड़ी, छः से। तो इसको भी मैं क्या करूँगा छः से मल्टीप्लाई, तो ये पूरा काम अगर मैं ये देखूँ कि सी कितने दिन में पूरा काम करता है तो कितने दिन में करेगा दोस्त, यानी कि बारह दिन में करेगा। इस तरीके से भी आपको ये मतलब इससे भी, अब इससे ना कुछ भी क्वेश्चन निकालेगा आराम से हो जाएगा।
ठीक है, अब देखना, अब जो इनकी जो वेजेस मिलेगी ना वो इनके काम के अकॉर्डिंग मिलेगी, कौन कितना काम कर रहा है उसके अकॉर्डिंग ही वेजेस मिलेगी, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि अंधाधुंध कुछ भी किसी भी तरीके से बांट दिया जाएगा, ठीक है। जितना काम करोगे उतना पैसा मिलेगा, ठीक है। अगर मैं बात देखूं ए की, ए ने कितना काम किया, यानी कि ए की जो एफिशिएंसी थी काम करने की तीन यूनिट थी और उसने कितने दिन काम किया, चार दिन काम किया, तो टोटल कितना काम कर पाएगा ए, बारह, ठीक है। अगर मैं बात करूं बी कितना काम किया होगा, आठ काम किया है, बारह आठ कितना हो जाएगा बीस, तो सी ने कितना काम किया होगा, यानी कि सी ने कितना काम किया है, चार काम किया है, सीधी सी बात है, यहाँ पे भी दिख ही रहा था, ठीक है। अब देखो चार एकम चार, चार दूनी आठ और चार दिया बारह, यानी कि तीन दो पाँच और एक छः, यानी कि छः यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है, यानी कि बहत्तर सौ, ठीक है। कितनी दे रखी है, यानी कि बहत्तर सौ दी हुई है। छः यूनिट की वैल्यू कितनी, बहत्तर सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी कि छः कम छः, छः दूनी बारह, यानी कि बारह सौ हो जाएगा। तो बताओ कितना मिलेगा, ए को कितने मिलेगा, बारह तीन छत्तीस सौ, कहाँ दिख रहा है, एक ही ऑप्शन दिख रहा है, यही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी को कितना मिलेगा, बारह दूनी चौबीस सौ, और सी को कितना मिलेगा, एक यूनिट कितना हो जाएगा, बारह सौ, यानी कि आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेरे को नहीं लगता कि इस क्वेश्चन में किसी को भी किसी भी सिंगल डाउट रहा होगा, ठीक है। अगर रहा होगा तो ज़रूर बताना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं। कोई लंबवृत्तीय शंकु नौ सेंटीमीटर भुजा वाले घन में देखो इस तरीके का एक क्या है, क्यूब है, ठीक, ये क्यूब है, और इस क्यूब के अंदर, ठीक है, इसको मैं टू डी में ही बना रहा हूँ, थ्री डी में नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। इसके अंदर देखो इस तरीके का क्या है, ये कौन है, समझ में आई, ठीक है। अगर मैं टू डी में देखूंगा तो इस तरीके से दिखने वाली है फिगर, ठीक है। और अधिकतम स्थान घेरता है, यानी कि मैक्सिमम प्लेस, ये मतलब बड़ा सा बड़ा शंकु है इसके अंदर जो बना जा रहा है कौन में, कौन है और किसके अंदर, क्यूब में। घन के आयतन और शंकु के आयतन का अनुपात बताना है क्या हो जाएगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। अच्छा एक बार बताओ, अगर मैं इसका यानी कि घन यानी कि क्यूब का अगर मैं वॉल्यूम निकालूं क्या हो जाएगा, यानी कि नौ इंटू में नौ इंटू में नौ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि जो इसकी भुजाई कितनी है, नौ, और अगर मैं बात करता हूँ तो ये पूरा कितना था, नौ, तो इसका जो रेडियस हो जाएगा कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट फाइव। अगर मैं इसकी हाइट की बात करता हूँ तो ये कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, ठीक है। और इसका जो फार्मूला होता है क्या होता है, एक बटा तीन पाई यानी कि बाईस के बटे में सात, आर कितना हो जाएगा, यानी कि पैंतालीस के बटे में दस, ठीक है, पैंतालीस के बटे में दस, पैंतालीस के बटे में दस, इस पॉइंट को हटा के मैं दस लिख रहा हूँ, और ऊंचाई कितनी हो जाएगी, नौ, यानी कि एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। क्लियर हो गई यहाँ तक सभी को, यानी कि पाँच में पैंतालीस, पाँच दूनी दस, पाँच में पैंतालीस, पाँच दूनी दस, ठीक है। ये नौ, दो नौ और ये तीन नौ, ये तीनों नौ यहाँ से साफ, ठीक है। ये दो एकम दो और ये किए ग्यारह, ठीक है। अब देखो सात या इक्कीस दूनी कितना हो जाएगा, बयालीस, बयालीस यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि बयालीस रेशो में कितना हो जाएगा, ग्यारह। और ऑप्शन क्या है आपके पास में, पहला ही ऑप्शन इसका दिख रहा है मुझे साफ साफ, जो कि क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस देख लेते हैं।
यानी कि तीन हज़ार नौ सौ की राशि को पी, क्यू और आर में क्या हो रहा है, बांट दिया जा रहा है। आर को पी के हिस्से का दो पांचवा हिस्सा, ठीक है, जो आर है वो पी का, यानी कि पी का अगर पाँच है तो सॉरी, ठीक है, ठीक है, आ, ये पी, ये क्यू और ये आर, ठीक है, यानी कि आर को पी के, आर को पी के, पी कितना है, आर को पी के, पी कितना है पाँच और दो पांचवा, यानी कि इसको कितना मिला दो, और क्यू को आर के हिस्से से तीन गुना हिस्सा मिलता है, ठीक है, यानी कि आर को कितना मिल रहा है, सॉरी क्यू को कितना तीन गुना हिस्सा मिल रहा है, इसको कितना मिल जाएगा छः मिल जाएगा, ठीक है, और क्यू का हिस्सा पूछ रहा है, यानी कि छः पाँच ग्यारह दो कितना हो जाएगा तेरह, तेरह यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है तीन हज़ार नौ सौ, एक यूनिट की वैल्यू कितनी मिल जाएगी तीन सौ, तो क्या बोल रहा है क्यू का हिस्सा कितना हो जाएगा तीन सौ इंटू में छः कितना हो जाएगा अठारह सौ। ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, यानी कि डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुछ भी नहीं था, आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर चौबीस, दस व्यक्ति वाले समूह समिति है और ठीक है, मान के चलो कि दस लोग थे, अगर इसका एवरेज निकालोगे तो दस एक्स हो जाएगा, और इसमें से पैंतीस, अड़तालीस और उनचास वाले तीन पुरुष का स्थान तीन महिलाएं ले लेती हैं, यानी कि ये सभी चले गए, यानी कि चालीस दूनी अस्सी, अस्सी और तीस कितना हो जाएगा एक सौ दस, एक सौ दस यानी कि नौ आठ सत्रह और पाँच कितना हो जाएगा बाईस, यानी कि एक सौ दस और बाईस कितना हो जाएगा एक सौ बत्तीस, यानी कि एक सौ बत्तीस यहाँ से चले गए। और तीन औरतें मान के चलो, उन तीनों का औरतों का जो टोटल था वो ए था, ठीक है, और लोग तो दस ही रहेंगे, ठीक है, और इनका जो औसत है पहले तो x था, अब कितना हो जाता है तीन बढ़ जाता है, यानी कि x plus में तीन हो जाएगा। इसको इस इक्वेशन का आपको सॉल्व करना है, यानी कि दस एक्स माइनस का एक सौ बत्तीस प्लस का ए is equal to में क्या हो जाएगा, यानी कि दस एक्स प्लस में दस या तीस, ये वाला ये कट जाएगा, ठीक है, ये माइनस का इधर चला जाएगा, तो ए is equal to कितना हो जाएगा एक सौ बासठ हो जाएगा, ठीक है, ए कितना हो जाएगा एक सौ बासठ, यानी कि ये तीनों लेडीज़ का टोटल हो जाएगा एक सौ बासठ। और इनका क्या पूछ रहा था, इनका औसत पूछ रहा था, तो तीन से भाग कर देंगे, तीन पंजे पंद्रह, तीन चौक बारह, यानी कि फिफ्टी फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन डी में दिख रहा होगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है इसका, देख लेते हैं कि एक सेल के अंतिम दो हफ्तों में कीमतों में चालीस प्रतिशत की कमी होती है, यानी कि चालीस प्रतिशत की कमी होती है। चालीस प्रतिशत का क्या मतलब हो गया, पाँच के बटे में दो, यानी कि पाँच में से दो कम हो गया तो बचा कितना दोस्त, तीन, ठीक है। इसके बाद पच्चीस प्रतिशत की डिस्काउंट होता है, यानी कि कोई चीज़ चार से तीन में हो गई, यानी कि अगर मैं देखता हूँ चार पंजे बीस और तीन तीन नौ, ठीक है, यानी कि जिसकी मूल कीमत कितनी थी, यानी कि पंद्रह हज़ार चार सौ पचासी, यानी कि बीस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है पंद्रह हज़ार चार सौ पचासी, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी अपॉन में बीस। बोल रहा था क्या, यानी कि ओवन का सेल में अंतिम मूल्य, यानी कि इसका एसपी पूछ रहा था, नौ यूनिट की वैल्यू आपको निकाल देनी है, और देखोगे कैसे निकालोगे, यानी कि चार पंजे चार पंच पाँच चौक बीस, यानी कि पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, और पाँच तिया पंद्रह, जीरो, पाँच नौ पैंतालीस, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है, ये, और नौ सत्ते तिरसठ की छः, नौ नौ में इक्यासी और छः कितना हो जाएगा सतासी, और नौ तिया सतासी सत्ताईस, और चार से कटोगे चार एकम चार, चार छः चौबीस, और तीन बच जाएगा चार नहीं छत्तीस, यानी कि सिक्स नाइन, सिक्स नाइन एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन बी, वही क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे आप देख लेना, खुद से करके भी देख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आपके पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। एक घंटे के बाद या अगले दो घंटे के बाद में आपको बारह तारीख की 2nd shift भी मिल रही है तुरंत ही, तो ज़रूर उसको भी देखें और यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, मिलते हैं आपको दो घंटे बाद ही, ठीक है।